हाय एवरीवन, सो मैं हूं bhawna bathla from the wheel of fortune 369 से आप सभी की tarot कार्ड रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं कि आपके पर्सन किस एनर्जी में है आज शाम को, ठीक है, उनकी क्या फीलिंग्स है, क्या ख्यालात है इस रिलेशनशिप को लेकर। साथ ही साथ हम आपकी फीलिंग्स भी देखेंगे, आपकी एनर्जी भी चेकआउट करेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप चाहते हैं ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊँ तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। गाइज मेरा अगर आप भी tarot कोर्स सीखना चाहते हैं तो मेरा tarot कोर्स स्टार्ट होने वाला है, उसके लिए आप मेरी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं जिसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। पर्सनल सेशंस मैं नहीं लेती हूँ, ठीक है, तो प्लीज़ पर्सनल सेशंस के लिए कांटेक्ट मत करिए, ठीक है। आ, और साथ ही साथ अब आगे इस रीडिंग की तरफ चलते हैं। तो गाइज ये एक जनरल Timeless कलेक्टिव रीडिंग है, ठीक है। जितना पार्ट आपके साथ रेजोनेट करे रखे, बाकी चीज़ों को इग्नोर कर सकते हैं, ओके। एंड ये एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के लिए, सेपरेशन मोड के लिए रीडिंग करी जा रही है, ठीक है। एक कलेक्टिव रीडिंग है ये, ठीक है, किसी स्पेसिफिक पर्सन के लिए रीडिंग नहीं करी जा रही है, ये आप सभी के लिए है और कोई भी मेल फीमेल कोई भी इस रीडिंग को चेकआउट कर सकता है। जब मैं कार्ड्स को शफल करूं तो अपने बारे में, अपने रिलेशनशिप, अपने पर्सन के बारे में सोचें ताकि ये रीडिंग आपके साथ एक अच्छे लेवल तक रेजोनेट कर सके, ओके। चलिए तो देखते हैं कि आपकी आज इवनिंग थॉट्स, आपकी आज इवनिंग फीलिंग्स क्या हैं, आपकी energies. Please divine universe, angel, spirit guides help करें मेरे व्यूअर्स को, बताएं कि उनकी आज इवनिंग एनर्जीज क्या हैं। Okay, cornucopia, okay, second, caring connection, seven chakra, archangel Uriel, all tied up, ठीक है। बॉटम ऑफ द डेक में हमारे पास है the garden and the gate, can you see, wow, ठीक है। तो अगर मैं आपकी आज शाम की इवनिंग की एनर्जी चेकआउट करूं तो गाइज मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे आपको ऐसा लग रहा है कि सब कुछ ना एकदम मेस्ड अप हो चुका है, सब कुछ खत्म सा हो चुका है, ठीक है। आपको, आप ना कहीं ना कहीं एकदम उस पर्सन के वापस आने की उम्मीद जो है वो खो चुके हो। आपको ऐसा लग रहा है जैसे वो पर्सन सिर्फ आपसे कभी जैसे उसने प्यार करा ही नहीं, you know, आपको, मुझे जहां तक ये कॉर्नुकोपिया का भी कार्ड उठकर आया है, it is basically showing me कि आप अपने पर्सन की ना सिर्फ नेगेटिव एनर्जीज को देख रहे हो, ठीक है। एक वो एनर्जी होती है ना कि ठीक है, जहां पर वो उसने जो आपको नो कांटेक्ट दिया, उसने जो आपको गलत बातें बोली, ठीक है, एक जो उस पर्सन की जितनी भी नेगेटिव बातें हैं, नेगेटिव एनर्जीज हैं, आप सिर्फ उनको ही बार बार याद कर रहे हो और उन्हीं को याद कर करके ना आप परेशान हो रहे हो। आप उन सारी चीज़ों को कहीं ना कहीं भूल गए हो जहां उसने आपको सपोर्ट करा है, जहां उस पर्सन ने आपकी कितना केयर करी है, आपका ध्यान रखा है, आपको प्रोटेक्टिव रहे हैं, आपके लिए पॉजेसिव रहे हैं, जहां जहां उन्होंने आपके लिए एक एक अच्छा सा बॉन्ड क्रिएट करा है। आप अपनी लाइफ के ना अच्छे मोमेंट्स को, इस रिलेशनशिप के अच्छे मोमेंट्स को कहीं ना कहीं भूलते हुए से दिख रहे हो मुझे आज शाम की एनर्जी में भी। आप अपने पर्सन के लिए बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो रखे हो, आपको ऐसा लग रहा है जैसे सब कुछ उलझ सा गया है, ठीक है, और आपके लिए कोई भी जैसे रास्ता ही ना बचा हो इस इस आ, मतलब बाहर निकलने का। आपको ऐसा लग रहा है जैसे आपके सारे रास्ते बंद हो चुके हैं, वो पर्सन शायद आपकी ज़िंदगी में कभी वापस आएगा ही नहीं, ठीक है। हो सकता है कि कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन आपकी लाइफ में हो, ठीक है, और वो थर्ड पार्टी सिचुएशन को आप अपनी ज़िंदगी से, अपने पर्सन की ज़िंदगी से हटाना चाहते हो, ठीक है। आपको तो उस थर्ड पार्टी की असलियत साफ साफ दिख रही है कि आपका पर्सन जो है थर्ड पार्टी सिर्फ उसे नचा रही है, ठीक है, थर्ड पार्टी सिर्फ उसका इस्तेमाल कर रही है, आपको ये चीज़ें बिल्कुल साफ साफ दिख रही है, है ना। लेकिन ये चीज़ें आपके, आपको ऐसा लगता है कि आपका पर्सन ये चीज़ें क्यों नहीं देख पा रहा है, कि वो फंस रहा है, कि वो गलत कर रहा है, कि उसके डिसीजंस गलत हैं, ठीक है, और इन चीज़ों को लेकर आप और ज़्यादा परेशान हो जाते हो, ठीक है। कई बार ये चीज़ें भी होती हैं कि आप अपने पर्सन के लिए ना, मतलब जैसे होता है ना कि एक कर्स करना अपने पर्सन को, जनरली नहीं करना चाहते हो, लेकिन कई बार आपको ये चीज़ लगती है कि जैसे आप अपने पर्सन को ही ना आ, मतलब कि कहीं ना कहीं वो भी ये चीज़ें सही, वो भी ये चीज़ें दिखे, आपको ऐसा लगता है एक बार को वो रिग्रेट करे कि वो आपको छोड़कर क्यों गया, ठीक है। ये चीज़ें, ये फीलिंग्स कहीं ना कहीं आपके दिमाग में हर टाइम चलती हैं, आप गुस्से में रहते हो, ठीक है। आप जब अपने पर्सन को याद करते हो ना, आपको आजकल प्यार से ज़्यादा उस पर गुस्सा आता है। तो इस तरीके की एनर्जी कुछ मुझे आपकी साइड से दिख रही है आज शाम की। चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन की आज इवनिंग एनर्जीज, इवनिंग थॉट्स क्या हैं। देखो अपने आप ही कार्ड उठकर आ रहा है, and that is seven of swords, six of swords. Please divine universe angel बताएं मेरे व्यूअर्स को कि जिस पर्सन के साथ वो डील कर रहे हैं वो किस एनर्जी में है। थ्री ऑफ स्वॉर्ड, ठीक है। प्लीज डिवाइन यूनिवर्स एंजल्स बताएं जिन पर्सन के साथ मेरे व्यूअर्स डील कर रहे हैं, जिस पर्सन ने उनको नो कॉन्टैक्ट दिया है, वो किस एनर्जी में है। Five of wands. Please universe angels spirit guides बताएं मेरे व्यूअर्स को कि उनके पर्सन किस एनर्जी में है। प्लीज डिवाइन यूनिवर्स एंजल बताएं मेरे व्यूअर्स को कि उनके पर्सन किस एनर्जी में है। बॉटम ऑफ द डेक में हमारे पास है एस ऑफ वैंड की एनर्जी। तो यहाँ पर मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे आपके जो पर्सन है ना, ठीक है, वो आपको कहीं ना कहीं ये चीज़ें कहना चाहते हैं, बहुत ना एक एक वो होता है ना कंफ्यूजन में, तो आपके पर्सन ना समहाउ उस कंफ्यूजन में फंस चुके हैं। समहाउ आपके पर्सन ना बहुत ज़्यादा लाइक अपसेट से हैं, दुखी हैं, दुखी इस बात को लेकर हैं कि आप उनके साथ नहीं हो, परेशान इस बात को लेकर हैं कि वो आप तक पहुंच नहीं पा रहे हैं, ठीक है, अपने आप को बंधा हुआ सा महसूस कर रहे हैं, ठीक है। अगर मुझे ऐसे जहां तक ये दिख रहा है ना कि थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस में भी आपके रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, ठीक है, और आपके पर्सन जो है ना कहीं ना कहीं रिसेंटली अभी वो थर्ड पार्टी को छोड़ने की विचार भी उनके मन में आए हैं। वो चाह रहे हैं कि वो अब थर्ड पार्टी के साथ नहीं रह सकते, ना ही वो अब थर्ड पार्टी के साथ रहना चाहते हैं, मे बी थर्ड पार्टी के साथ जो उनके कनेक्शंस है ना वो भी ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है और काफ़ी फाइट्स चलती रहती है उनकी थर्ड पार्टी के साथ, ठीक है। और वो अब थर्ड पार्टी को कहीं ना कहीं ना एक वो थॉट एनर्जी आती है ना कि जहाँ पर अब मैं थर्ड पार्टी को सबक सिखा कर रहूंगा कि उसने मेरे साथ ऐसा धोखा क्यों करा, ठीक है। उनको ऐसा लग रहा है कि जैसे थर्ड पार्टी ने ना उनको अपनी बातों में फंसाकर आपको साइड में कर दिया है, ठीक है। और ये चीज़ अब उन्हें रियलाइज हो रही है कि उस थर्ड पार्टी की वजह से आप साइड में हुए हो, ठीक है। और वो ना कहीं ना कहीं उस थर्ड पार्टी को लेकर बहुत ज़्यादा गुस्से की एनर्जी है, बहुत ज़्यादा फाइट की एनर्जी है। उनको ऐसा लग रहा है कि मुझे अपना थर्ड पार्टी को जैसे एक सबक सिखाना सा चाहिए, ठीक है। आपकी जो पर्सन की एनर्जी भी दिख रही है ना, डेफिनेटली वो आपके साथ रीयूनियन रिकंसिलेशन करना चाहते हैं। यहाँ पर भी फूल की एनर्जी आई है, ठीक है। अच्छा, और साथ ही साथ जैसे कि आज इवनिंग के थॉट्स हैं तो वहां पर मैं ये चीज़ देख पा रही हूँ जैसे आपके पर्सन ना भागकर आपके पास आना चाहते हैं, आपके साथ रीयूनियन करना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ना उनके माइंड में ये चीज़ें भी चलती रहती हैं कि अब वो आपका सामना कैसे करेंगे, ठीक है। कहीं ना कहीं उनके माइंड में ये चीज़ें चलती रहती है कि अब वापस से सब कुछ सही कैसे होगा, वापस से वो आपका ट्रस्ट कैसे जोड़ेंगे, ठीक है। वो ना अब आपके सामने एक ऑनेस्ट, एक लॉयल पर्सन बनना चाहते हैं, ठीक है। वो चाहते हैं कि आपको एक ऐसा रिलेशनशिप दे जहां पर वो एक लॉयलिटी आप देख सको, जहां पर आप ऑनेस्टी देख सको, ठीक है। लेकिन वो इस चीज को भी बहुत अच्छे से समझ चुके हैं कि आप उन पर दोबारा ट्रस्ट कैसे करोगे, है ना, क्योंकि वो आपका एक बार दिल दुखा चुके हैं, आपको एक बार दर्द दे चुके हैं, आपको परेशान कर चुके हैं, आपको रुला चुके हैं, और इस चीज को वो महसूस कर रहे हैं कि उन्होंने गलत करा है, ठीक है। वो कहीं ना कहीं मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे जो चीज़ें आप मैनिफेस्ट कर रहे थे ना, चाहे आप नेगेटिव वे में नहीं कर रहे थे उन चीज़ों को मैनिफेस्ट, आप नहीं चाह रहे थे कि आपकी पर्सन के साथ कुछ गलत हो, कुछ बुरा हो, लेकिन जहां तक कि मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे आपकी ना मैनिफेस्टेशन ये थी दैट आप ये चाह रहे थे कि आपका पर्सन ना सबक सीखे, उसे भी समझ में आया, उसे भी वो दर्द झेलने को मिले जो दर्द कहीं ना कहीं आप झेल रहे थे उनकी वजह से, ठीक है। और वही ये एनर्जी मुझे यहाँ पर दिख रही है आपके पर्सन की, वही दर्द आपके पर्सन झेलते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। आप अनजाने में उन चीजों को आपने मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे मैनिफेस्ट कर लिया है, आ, जो शायद आ, मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे नहीं होना चाहिए था। यस, द रीजन इज क्योंकि आपके पर्सन ना मुझे बहुत ज़्यादा लाइक रिग्रेट की एनर्जी में दिख रहे हैं, पछताते हुए से दिख रहे हैं। उनको ये फीलिंग आ रही है पूरे तरीके से कि जो कुछ भी गड़बड़ हो रही है ना, जो कुछ भी ये गलत हो रहा है, ठीक है, कि थर्ड पार्टी के साथ उनका कनेक्शन भी अच्छा नहीं बैठ पा रहा है और ना ही वो इमोशनल बॉन्ड किसी और के साथ फील कर पा रहे हैं। तो इसका रीज़न कहीं ना कहीं ये है कि उन्होंने आपको धोखा दिया है, क्योंकि उनको कहीं ना कहीं ना आपको उन्होंने रुलाया है, आपको परेशान करा है, ठीक है। तो वो चीज़ इनके माइंड में बार बार उठकर आती भी है। तो ये भी एक चीज़, एक सिचुएशन मुझे यहाँ पर दिख रहा है, मैनिफेस्टेशन आपकी कहीं ना कहीं पूरी होती हुई दिख रही है।
और यहाँ पर जैसे कि है ना, आज इवनिंग थॉट्स भी हम देख रहे हैं, तो मुझे ये चीज़ दिख रहा है कि रास्ता आपकी ज़िंदगी का तो जैसे आपको लग रहा है ना कि ये रास्ता बंद हो चुका है, ठीक है, तो मैं सिर्फ आपको इतना समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि आप ना ये बिल्कुल भी नेगेटिव होकर मत सोचो, आप ना नेगेटिव होकर मत सोचो कि रास्ते बंद हो चुके हैं और अब वो नहीं आएगा। नहीं, ऐसा नहीं है, रीयूनियंस हैं आपकी एनर्जीज में, ठीक है। तो अगर आपने ये अब डिसाइड कर लिया है, एक तरफ आपको होने की ज़रूरत है, आपको वन साइडेड होने की ज़रूरत है कि आपको इस रिलेशनशिप में जेन्युइनली स्टे करना है या मूव ऑन कर जाना है। और अगर स्टे करने के लिए बारे में सोच लिया ना तो फिर मूव ऑन करने के बारे में मत सोचो, ठीक है। और अगर मूव ऑन करने के बारे में सोच लिया तो पूरे तरीके से फिर मूव ऑन कर लो, फिर इस एनर्जीज के कोई फायदे नहीं है, ठीक है ना। तो समझ रहे हो ना इस पॉइंट को। तो अपनी लाइफ में आप कंफ्यूज्ड हो, एक डिसीजन लो और उस डिसीजन पर आगे वर्क करो, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं आज इवनिंग थॉट्स, इवनिंग एनर्जीज मुझे दिख रही हैं, ठीक है, आपके रिलेशनशिप में। अगर डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट करती है तो लाइक, कमेंट, फॉलो, शेयर करो, बताओ मुझे। This is all for today, thank you so much, bye bye, take care.